A very good evening to all of you. सभी प्यारे बच्चों का वार्म वेलकम करता हूँ 24 जनवरी की क्लास में। और आज की क्लास में कवर करेंगे ये शानदार सा Editorial Smaller Citizens, इसका टाइटल है। ये आर्टिकल दो दिन पुराना है, आज के न्यूज़पेपर में आपको नहीं मिलेगा द हिंदू में। और आज इसको इसलिए कवर किया जा रहा है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और दो दिन पहले हमने इसको कवर नहीं किया था। ये आपको शिक्षा के स्तर के बारे में बताएगा, एजुकेशन के लेवल के बारे में बताएगा गाँवों में कि आठवीं दसवीं पढ़ा हुआ बच्चा भी सेकंड स्टैंडर्ड की नोटबुक जो है हिंदी की वो भी ठीक से नहीं पढ़ पा रहा है। चलिए शुरू करते हैं। आ, जो बच्चे क्लास में नए हैं, शाम को साढ़े छः बजे का अलार्म लगा लो और चैनल को कर लो सब्सक्राइब। इस टाइम शाम में आपको ये बेसिक से क्लासेस मिलती हैं, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर सकते हैं। इस क्विज़ को आपको क्लास के लास्ट में सॉल्व करना है। जो भी आप सीखोगे इस क्विज़ पे अप्लाई होगा। ग्रामर, वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन तीनों एस्पेक्ट्स इसमें कवर होंगे। ठीक है, solutions at the end of the lecture ही आपको करवाएंगे। आइए क्लास को शुरू करते हैं। चलिए, कह रहा है जी Smaller Citizens. देखिए स्मॉलर यानी जो कंपैरेटिवली छोटे हैं, स्मॉल की कंपैरेटिव डिग्री है स्मॉलर, और सिटीजन्स का मतलब है नागरिक। अब छोटे नागरिक कौन है? बात कर रहा है बच्चों की, यंगस्टर्स की, यूथ की। कह रहा है जी जो छोटे बच्चे हैं ना, और बात कर रहा है उनकी on the gaps, on the gaps in India's education system. बात हो रही है उन गैप्स की, उन फासलों की, उन खाइयों की जो इंडिया के एजुकेशन सिस्टम में है। बच्चा आठवीं में है कहने को तो, लेकिन वो ठीक से लड़का या लड़की जो है, बता रहा हूँ जैसे कि आपको मैं सेकंड थर्ड स्टैंडर्ड की किताब भी नहीं पढ़ पा रहा है, तो उसकी एजुकेशन के अंदर कोई गैप रह गया है, कोई डिस्क्रिपेंसी या कोई फासला, डिस्पैरिटी रह गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पूरी बात को समझेंगे टाइटल पैराग्राफ से। कह रहे हैं despite rising enrolment gaps in India's education system are not closing quickly. कह रहे हैं बावजूद यानी कि डिस्पाइट, बावजूद यानी कि डिस्पाइट, और किसके? राइज करती हुई इनरोलमेंट के, बढ़ती हुई बच्चों की संख्या के। इनरोलमेंट इन द स्कूल, समझ रहे हो, पहले स्कूल में सौ बच्चे थे, अब स्कूल में एक सौ पचास बच्चे हैं। कह रहे हैं बावजूद बच्चों के स्कूल जाने के, स्कूल में उनकी हाजिरी के, जो गैप्स हैं, जो फासले हैं भारत के एजुकेशन सिस्टम में, वो क्लोज नहीं हो रहे हैं, वो खाइयाँ पूरी नहीं हो रही है, ख़त्म नहीं हो रही हैं फटाफट से, यानी क्विकली। समझ गए सेंटेंस को? गैप्स आप समझ चुके होंगे, दो चीज़ों के बीच का फासला। गैप्स की वर्ब है आर नॉट क्लोजिंग। डिस्पाइट का मतलब होता है बावजूद, ठीक है, लेकिन डिस्पाइट के बाद में कभी भी ऑफ का इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसी का एक सिनोनिमस वर्ड है, फ्रेज है इंस्पाइट। इंस्पाइट अपने बाद में हमेशा ऑफ लेगा।
ठीक है, तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, सिर्फ आपको रिवाइज करवा रहे हैं। दो तीन बार पांच बार जब सुन लेता आदमी तो फिर ऐसी चीज़ों पे गलती एग्जाम में तो कम से कम नहीं करता। तो डिस्पाइट इंस्पाइट के बीच का फ़र्क जाने। एनरोलमेंट आपको बता दिया, स्कूल के अंदर आपका रजिस्ट्रेशन ही आपकी एनरोलमेंट है। पहले भारत में आज से बीस साल पहले लेट्स से सौ में से अस्सी बच्चे स्कूल जाते थे, आज सौ में से छियानवे बच्चे स्कूल जाते हैं। लेकिन स्कूल जाकर के भी ये सीखे क्या, सवाल तो यही है। चलिए एक सवाल आपसे वैसे भी पूछ लेते हैं, काफ़ी बच्चों को कन्फ्यूजन होती है। क्लोज वर्ब का क्या मीनिंग है? क्लोज वर्ब का क्या मीनिंग है? क्लोज का मतलब बंद करना होता है या बंद कर, बंद होना होता है? यहाँ पे गैप्स आर नॉट क्लोजिंग, यहाँ पे बंद होने की बात हो रही है, लेकिन हमने पढ़ा है क्लोज का मतलब होता है बंद करना। Close the gate, close the shop, close the business. चलो, ये बहुत कंफ्यूजन है बहुत बच्चों के। देखिए इंग्लिश में एक स्पेशल कैटेगरी ऑफ वर्ब्स हैं जिनको अपने बोलते हैं अर्गेटिव वर्ब्स। मैंने इनको बेसिक्स में अच्छे से कवर किया हुआ है, जिन बच्चों ने बेसिक ग्रामर चेक की है, पढ़ी हुई है मेरे साथ, होम पेज पे इसकी वीडियो भी रखी हुई है, है ना। अर्गेटिव वर्ब्स कैसी वर्ब्स हैं जी? जो होने और करने दोनों की बात कर लेती हैं। क्लोज एक ऐसी ही वर्ब है, ओपन एक ऐसी ही वर्ब है। ओपन का मतलब खुलना और खोलना, क्लोज का मतलब बंद होना और बंद करना। बर्न एक वर्ब है, बर्न, बर्न का मतलब है जलना और जलाना। एक वर्ब है मेल्ट, मेल्ट का मतलब है पिघलना और पिघलाना। एक वर्ब है फ्रीज, फ्रीज का मतलब है जम जाना या जमा देना। समझ पाए मेरी बात को? तो ये स्पेशल कैटेगरी ऑफ वर्ब्स हैं जो कि दोनों तरीके से काम करती हैं। जब ये खुद पे काम कर रही होती हैं तब ये अर्गेटिव कहलाती हैं, और जब ये सामने वाले पे काम कर रही होती हैं तब ये एक्शन कहलाती हैं। अगेन आपकी क्यूरोसिटी को जगा रहा हूँ मैं, इंग्लिश में आपका इंटरेस्ट आना चाहिए। ये बातें आप दिमाग में सोचते होंगे कि अजीब सी वर्ब कैसी है ये, तो इसका ऑफकोर्स एक फॉर्मूला है अंग्रेजी में। आप बेसिक ग्रामर की प्लेलिस्ट को रिफर करें, होम पेज के ऊपर रखी गई है, ये सारी वर्ब्स कवर्ड है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आ, इस क्लास की वोकैब पर नज़र डालेंगे, ज़्यादा कुछ इसमें इंपॉर्टेंट वोकैब में तो नहीं है, जो भी वर्ड्स हैं सारे एक साथ देख लो। से इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें सभी पीडीएफ्स और नोट्स के लिए। क्लास को एक लाइक और एक शेयर जरूर से देना। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आपको at the rate your English tutor type करना है टेलीग्राम में, आपको ग्रुप मिल जाएगा। साथ ही वाई टी ऐप पे आप तैयारी कर सकते हैं अपने एग्जाम्स की, चाहे एसएससी हो, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग हो, यूपीएससी का हो या बैंकिंग का हो। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में दिया गया है। राइटिंग के कोर्स में आप सीख सकते हैं राइटिंग, लगभग साठ से सत्तर घंटों में फ़ायदा आप ले सकते हैं इस कोर्स का। यूपीएससी के कोर्स में आप अपना मीडियम चेंज कर सकते हैं, किसी और लैंग्वेज से इंग्लिश में माइग्रेट कर सकते हैं। यूपीएससी के सभी एस्पेक्ट्स कवर्ड हैं, answer writing, essay writing, descriptive writing, C SET. SSC और बैंकिंग के कोर्स में आपको सारे वैरायटी के क्वेश्चन सोल्व करना सिखाया जाता है। सौ से सवा घंटों के कोर्सेज हैं, आप भरपूर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, टीम का नंबर है व्हाट्सअप, आप इस नंबर पर टीम से जुड़ सकते हैं वाया व्हाट्सअप।
चलिए वोकैब शीट है अपनी, पाँच वर्ड्स हैं, शुरू करेंगे वोकेशनल से। थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ। बाकी ये शीट आपको टेलीग्राम पे मिल गई होगी, टेलीग्राम को ज्वाइन करें, कमेंट सेक्शन में भी ग्रुप दिया गया है, फर्स्ट कमेंट में लिंक है ना। देखिए वोकेशनल का मतलब होता है जो चीज़ किसी वोकेशन से जुड़ी हो, यानी व्यवसाय से जुड़ी हो। वोकेशनल वर्ड बना है वोकेशन से, व्यवसाय ऑक्यूपेशन को वोकेशन बोलते हैं। तो वोकेशनल हो गया व्यवसायिक। अगर आप वोकेशनल एजुकेशन ले रहे हैं तो आप व्यवसायिक एजुकेशन ले रहे हैं, या तो आप आईटीआई कर रहे हैं, पॉलीटेक्निक कर रहे हैं, अकाउंटेंसी सीख रहे हैं, या फिर हो सकता है आप इंजीनियरिंग कर रहे हो, आप कोई है ना एमबीए कर रहे हो। ये सभी वोकेशनल एजुकेशन के पार्ट है, जो एजुकेशन डायरेक्टली आपको जॉब लगने में, काम करने में मदद दे। Many students choose vocational courses to gain practical skills for specific careers. बहुत सारे बच्चे वोकेशनल कोर्सेज को चूज़ करते हैं, व्यवसायिक कोर्सेज को चूज़ करते हैं, पॉलीटेक्निक, आईटीआई, डिप्लोमा, है ना, ताकि उनको प्रैक्टिकल स्किल्स मिले किसी स्पेसिफिक करियर के लिए। अब क्योंकि वोकेशन मतलब ऑक्यूपेशन होता है, इसलिए वोकेशनल मतलब ऑक्यूपेशनल हो गया। नाउन है वोकेशन, वोकेशनल बन गया एडजेक्टिव। चलिए अगला वर्ड है अपने आज आज का लैगर्ड। ये वर्ड बना है लैग से। लैग का मतलब होता है पीछे रह जाना। जैसे मैंने आपको एक फ्रेजल वर्ब बताई हुई है कैच अप विद, याद है आपको? कैच अप विद बहुत बार आती है phrasal verb. Catch up with का मतलब होता है किसी के किसी की बराबरी करना, जब आप पीछे रह जाएं, दौड़ में पीछे रह जाएं और किसी की बराबरी करें, तो पीछे रहने का जो एक्शन है उसको बोलते हैं लैग। जब बराबरी कर लेंगे तो कैच अप विद करेंगे, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे के, समझ गए ना, सिनोनिम्स, एक दूसरे के एंटोनिम्स हैं। अब लैग यानी पीछे रह जाने से ही एक वर्ड बना है अंग्रेजी में लैगड। और लैगड का मतलब होता है जी ऐसा आदमी जो पीछे रह जाए बार बार, समबडी हु लैग्स बिहाइंड। अगर आपका काम वक्त पे पूरा नहीं होता है, क्लास के अंदर आप ही को मुर्गा बनाया जाता है बार बार, तो आप क्लास में लैगड स्टूडेंट हैं। Traditional motor car companies are laggards in the electrical vehicle space. Traditional motor car company जो हैं मारुति जैसी, वो एक वो लैगर्ड्स हैं, वो पीछे रहने वाली हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल के स्पेस में, ईवी के स्पेस में। लैगर्ड को ट्रेलर भी बोलते हैं। You will see the word lag, you will see the word lag in the article today. ये लैग वर्ब और नाउन दोनों फॉर्म में यूज हो सकता है। अगला वर्ड अपने पास इंकलिंग, शायद ये आपके लिए नया हो। देखिए ये जो वर्ड है ना इंकलिंग, ये बना है टिंकलिंग से। चलो टिंकलिंग फिर कभी करा देंगे, अभी इंकलिंग देख लो। इंकलिंग का मतलब होता है आभास, हल्का सा आपको जब किसी चीज़ को लेकर के हो हिंट मिले, सजेशन मिले कहीं से हल्का सा, वो आपका स्लाइट हिंट जो है इंकलिंग कहलाता है। मैं यूज़ करके दिखाता हूँ और अच्छे समझ में आएगा word. She had an inkling that her friend was hiding something from her. उसको हल्का सा आभास हुआ कि उसका दोस्त उससे कुछ छुपा रहा था, हाइड कर रहा था समथिंग फ्रॉम हर। इंकलिंग को, हिंट को ग्लिमर भी बोलते हैं। You will see the word in the inkling in the article in the article today. अगला वर्ड अपने पास मीरियड। मीरियड वर्ड जो है ना, आ, मीरियड वर्ड जो है एक कॉमन नेम है टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड जो है, आ, नंबर का, ऐसा समझ लो आप। दस हज़ार को अंग्रेजी में मीरियड बोलते हैं। तो मीरियड वर्ड जो है ना एक बड़े नंबर के साथ जोड़ करके रखा जाता है। हिंदी में इसका मतलब होता है भांत भांत का। जैसे आप कभी कभी बोलते हो ना, शादी में यार खाना खाने गया था मैं, दस हज़ार वैरायटी का खाना था वहाँ। अब वहाँ पे दस हज़ार वैरायटी का तो नहीं होगा, लेकिन आप बोल देते हो, है ना, हज़ार तरह के लोग मैंने देखे, हज़ार तरह की चीज़ें ऐसी हो गई, दस हज़ार तरह के काम ऐसे हो गए। तो वो जो भांत भांत वाला जो मीनिंग है वही मीरियड वर्ड दे देता है, और एक्चुअल में इसका लिटरल मीनिंग है दस हज़ार। India is the land of myriad languages, cultures and ethnicities. Bharat एक देश है, लैंड है भांति भांति की लैंग्वेजेस, कल्चर्स और एथनिसिटीज़ का। एथनिसिटी समझते हैं ना आप, कोई पंजाबी है, कोई सिंधी है, कोई मद्रासी है, है ना, साउथ इंडियन है, कोई नॉर्थ इंडियन है या नॉर्थ ईस्ट वाला है, सबके फेशियल फीचर्स, सबका जो है बॉडी स्ट्रक्चर अलग अलग होगा, यही एथनिसिटी कहलाता है। मीरियड को वेरियस या डाइवर्स भी बोलते हैं, यहाँ ऐसा भी बोल सकते थे diverse languages, cultures and ethnicities. You will see the word diverse in the article today. चलिए लास्ट वर्ड है रोजी, आपके लिए नया है ये। रोजी कई लड़कियों का नाम भी होता है, रोजी, है ना। ये वर्ड बना है रोज से, रोज का मतलब है गुलाब। अब मुझे बताओ गुलाब कैसा होता है? गुलाब बड़ा प्लेजेंट होता है यार, उसको स्मेल करोगे, हाथ में लोगे, टच करोगे, देखोगे, हर तरीके से प्यारा होता है। तो रोजी हर वो चीज़ है जो आपको ऑप्टिमिस्टिकली प्लेजेंट प्लेजेंट लगे। मतलब आपको मैं कोई ऐसी बात बताऊं यार आपकी जॉब लग जाएगी, फिर ऐसे कर लेना वैसे कर लेना, तो ये सब बातें आपको रोज़ी लगनी चाहिए, ये आपको प्लेजेंट लगेंगी, इसमें ऑप्टिमिज्म यानी आशावाद भी आपको दिखेगा, है ना। गुलाबों जैसा आशावाद किसी चीज़ में दिखे तो वो आपको रोज़ी कहलाता है, रोज़ी लगता है आपको। After months of hard work she received a rosy job offer with great benefits. महीनों के हार्डवर्क के बाद उसको एक रोजी जॉब ऑफर मिला, optimistically optimistically pleasant job offer मिला ग्रेट बेनिफिट्स के साथ। रोजी को प्रॉमिसिंग भी बोलते हैं, जिस चीज़ में प्रॉमिस हो, आशा हो, जिस चीज़ में समझ गए ना, ऑप्टिमिज्म हो। You will see the word rosy in the article today. प्यार से वोकैब को पढ़ो, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सारे वर्ड्स का कोई ना कोई लॉजिक निकलता है। मैक्सिमम वर्ड्स का मैं आपको लॉजिक समझा ही देता हूँ। अब आ जाओ आर्टिकल पे, एक समरी आपको दे किस बारे में लिखा गया है। एक सर्वे करवाया गया प्रथम नाम के एक एनजीओ के द्वारा और एक ए एस ई आर नाम की एक संस्था के द्वारा। इस सर्वे में ये पता लगा कि गांवों के अंदर, शहरों में नहीं, गांवों में सब बच्चों के पास स्मार्टफोन है, सबके पास, लड़के लड़कियां ऑलमोस्ट सभी के पास। ट्यूशन भी जाते हैं वो और वोकेशनल एजुकेशन भी कर रहे हैं, लेकिन उनकी दो खानों के अंदर उनके जो है खाने चित्त हैं, है ना, दो जगह वो टाई टाई फिश है। ये बच्चे कौन है? ये बच्चे सेकंड स्टैंडर्ड की किताब भी ठीक से नहीं पढ़ पाए, 25%। तो पहला एरिया तो ये है कि इनका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बड़ा ख़राब है। अंग्रेजी की बात नहीं कर रहे हैं, हिंदी की बात कर रहे हैं। कोई बच्चा हिंदी मीडियम बेल्ट का है तो वो अपनी हिंदी की किताब भी ठीक से नहीं पढ़ पा रहा है, सेकंड स्टैंडर्ड की, दूसरी क्लास की।
और दूसरा, इनकी बेसिक न्यूमरेसी जो है वो बड़ी ख़राब है, न्यूमेरिकल स्किल्स ख़राब है। इनको अगर ऐसा पूछ लें कि 110 का 60% कितना होता है या 100 का 40% कितना होता है, तो उसमें भी ये चक्कर खा जाते हैं। इन बच्चों को कैलकुलेशन करनी नहीं आ रही। अब आर्टिकल इसी बात पे है कि फिर ये किस बात के आठवीं में है, ये बच्चे किस बात से दसवीं में हैं, जब बेसिक न्यूमरेसी नहीं आई और अगर इनकी कॉम्प्रिहेंशन मदर टंग में भी नहीं आई, तो ऐसी एजुकेशन जो है वो ज़्यादा बेनिफिट नहीं करेगी। आज की टोन है कंसर्न्ड और एनालाइजिंग। कंसर्न्ड है इस एजुकेशन सिस्टम को देख के और एनालाइज कर रहा है सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं। शुरू करते हैं आर्टिकल को। बहुत ईजी सा पढ़ने, पढ़ने में आर्टिकल है। आज की वो जो है ग्रामर अच्छी आपको मिलेगी। The pandemic was difficult for India's young citizens. Pandemic बहुत मुश्किल थी भारत के छोटे सिटीजन्स के लिए, जवानों के लिए, बच्चों के लिए। अब देखो यहाँ पे इसने कोमा लगाया और फिर एक कोमा लगाया। दो कोमाज अंग्रेजी में एक सेंटेंस के बीच में एक ही शर्त पे लगाए जाते हैं जब आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन देनी हो। तो एडिशनल इंफॉर्मेशन दे भी दी इसने, द चिल्ड्रन। ये यंग सिटीजन कौन है? छोटे बच्चों की बात कर रहा है। कह रहा है जी but the true import of its impact is coming to light now. कह रहा है लेकिन सही इंपोर्ट जो है, सही इंपॉर्टेंस जो है इस पेंडेमिक के असर की, इम्पैक्ट की, वो अब कम टू लाइट हो रही है, अब वो सबके सामने आ रही है, इज कमिंग टू लाइट। समझ गए? पैंडेमिक की वर्ब है was, pandemic was difficult, pandemic बड़ी मुश्किल थी। इंपोर्ट की वर्ब है इज कमिंग टू लाइट। अब इस इंपोर्ट वर्ड को देखो, आज तक आप समझते आए कि इंपोर्ट का मतलब होता है आयात, इंपोर्ट एक्सपोर्ट समझते हो ना आप। लेकिन अंग्रेजी यही तो, हर लैंग्वेज में कुछ ना कुछ ऐसा दिखेगा आपको, एक ही वर्ड अपने मल्टीपल मीनिंग्स रखता है। तो आयात जो है वो इंपोर्ट का मीनिंग है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इंपोर्ट वर्ड जो है इंपॉर्टेंस वर्ड का शॉर्ट फॉर्म भी है अंग्रेजी के अंदर। समझ गए? इंपॉर्टेंस जो है ना, इंपॉर्टेंस, उसको भी इंपोर्ट लिख दिया जाता है, इसलिए इंपोर्ट वर्ड का दूसरा मीनिंग है किसी चीज़ की महत्वपूर्णता। तो इंपोर्ट यानी इंपॉर्टेंस की वर्ब है is coming to light. Come to light करना यानी सबके सामने आना, किसी चीज़ को, किसी चीज़ का रिवील होना, अपीयर होना, इमर्ज होना। तो इसकी इंपोर्ट जो है अब सबके सामने कम टू लाइट हो रही है। कह रहे जी in the annual status of education report title A S E R, annual status of education report 2023 beyond basics and released on Wednesday, a survey by civil society organisation Pratham amongst rural students aged 14 to 18 found that more than half struggled with basic mathematics. कह रहे जी एक एनुअल स्टेटस ऑफ Annual status of education report में, ठीक है। इस रिपोर्ट का टाइटल क्या है? ई ई ए एस ई आर दो हज़ार तेईस बेसिक्स के पार बियॉन्ड बेसिक्स, और जो रिलीज हुई है जो है वेंसडे को। कह रहे हैं इस रिपोर्ट में ना, जो कि एक सर्वे भी है एक सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जिसका नाम है प्रथम, एक एनजीओ के द्वारा, और सर्वे हुआ है रूरल स्टूडेंट्स के बीच में जिनकी उम्र थी चौदह से अठारह साल, आठवीं से दसवीं साल के बच-, दसवीं क्लास के बच्चे। कह रहे हैं इस सर्वे ने ना ये पाया, दैट वो ये पाया कि हाफ से ज़्यादा, मोर देन हाफ, वो स्ट्रगल करते हैं बेसिक मैथमेटिक्स में। समझ गए ना, वही सौ का चालीस परसेंट निकालना है, एक सौ दस का पचास परसेंट निकालना है, वो भी नहीं हो पा रहा है इनसे। अब देखो कोमा लगा के बता रहे हैं, a skill they should have mastered in class third and class fourth. ये वही स्किल है जो उनको क्लास तीन और क्लास चार में आ जानी चाहिए थी, बेसिक मैथमेटिक्स उनको समझ में आनी चाहिए थी। चलिए, वैसे तो ये सेंटेंस जो है ना, स्ट्रक्चर इसकी गलत है। मैं आपको एक बार स्ट्रक्चर इसकी बता देता हूँ, बना क्या रखी है इसने और होनी क्या चाहिए। स्ट्रक्चर ये बना रखी है कि सर्वे जो है इसकी वर्ब है फाउंड, हाफ की वर्ब है स्ट्रगल्ड, दे की वर्ब है should have mastered, should have V three, could have V three, would have V three, ऐसा होना चाहिए था, ऐसा होता या ऐसा हो सकता था, है ना। स्ट्रक्चर आपको ऑलरेडी आती है, मास्टर कर लेना किसी चीज़ को, अच्छे से सीख लेना। देखो स्ट्रक्चर में प्रॉब्लम ये है, जो ये बीच में लिखा गया ना सारा, एक्चुअल में एडजेक्टिवल फ्रेज है ये, कोमा से कोमा के बीच में है, मैंने आपको अभी सिस्टम बताया भी था, ठीक है। और ये जो आगे लिखा गया है, ये जो आगे लिखा गया है, यहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं है। सब्जेक्ट क्यों नहीं है? आप बोलोगे सर ये सब्जेक्ट है annual status of education report. नहीं भाई साहब, ये इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ये टाइटल जो है इसी ऑब्जेक्ट के लिए एडजेक्टिव है, रिलीज्ड भी इसी ऑब्जेक्ट के लिए एडजेक्टिव है। ये वो रिपोर्ट है जो टाइटल्ड है, रिलीज्ड है वेंसडे को, और इस रिपोर्ट में कुछ हुआ है। कह रहा है जी ये जो पूरा काम है ना, ये वाला, ये एक फ्रेज है, और ये जो आगे वाला जो इसने लिखा है सर्वे वाला, इस जो है रिपोर्ट के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। सब्जेक्ट कहाँ है? मजबूरन मुझे सब्जेक्ट सर्वे को बनाना पड़ा, एक्चुअल में होना ये नहीं चाहिए। अब बात ये है कि सर ये बताओ सही कैसे होगा ये सेंटेंस, ये पूरी कहानी तो आपने कर दी। देखो सही ऐसे होगा, अगर ये पेपर में हुआ होता आपके साथ तो आपको यहाँ पे इन को निकाल देना था और एनुअल स्टेटस ऑफ रिपोर्ट को सब्जेक्ट बना देना था, ठीक है। या फिर, या फिर इस इन को रख देते और यहाँ लिख देते इट वॉज फाउंड, समझ गए। सब्जेक्ट देना है फाउंड को, या तो इट वॉज लिख देते इट वॉज फाउंड, या फिर इस इन को निकाल करके दिस रिपोर्ट फाउंड, जैसे मर्जी बना लो। बड़े आगे, ये बात शायद सब बच्चों की समझ में नहीं आएगी, लेकिन जो बच्चे एडवांस्ड हो चुके हैं, मेरे साथ पढ़ चुके हैं, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जानते हैं अच्छे से, इसको बड़े अच्छे से पकड़ लेंगे। थोड़ा रिवाइड रिवाइंड इसको कर लेना, रिपीट कर लेना जो मैंने अभी बताया। कह रहे the household survey, the first field based one in four years, was conducted in twenty eight districts across, across twenty eight, twenty six states and assessed the foundational reading and arithmetic ability. कह रहे जो सर्वे हुआ है ना ए एस ई आर, ये पहला फील्ड बेस्ड है, वन है यानी सर्वे के लिए यूज हुआ है वन, चार सालों में। कह रहा है ये सर्वे जो है, ये देखो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है बीच में सारी कोमा से कोमा की, जो पहला सर्वे है चार सालों में फील्ड बेस्ड। कह रहा है इसको कंडक्ट किया गया था पैसिव वॉइस में अट्ठाईस जिलों में छब्बीस राज्यों के, और इस सर्वे ने असेस किया, इस चीज़ का मूल्यांकन किया, जायजा लिया, और किसका, फाउंडेशनल रीडिंग और अर्थमेटिक एबिलिटीज़ का, कैसे आप पढ़ते हो और कैसे आप कैलकुलेशन करते हो। और एबिलिटीज़ किसकी है, इतने सारे बच्चों की, three four seven four five जो है स्टूडेंट्स की। सर्वे की दो वर्ब्स हैं, पहली वर्ब है वॉज कंडक्टेड पैसिव में, सर्वे को कंडक्ट किया गया। दूसरी वर्ब है असेस्ड एक्टिव में, सर्वे ने असेस करके हमें बताया। कह रहा है in other findings about 25% of this age group can not read a twenty class second level text in their mother tongue. कह रहे दूसरी फाइंडिंग्स तो जो अदर वाली है पहले वो बता देते हैं आपको, मेन फाइंडिंग बाद में बताएंगे। अदर फाइंडिंग ये निकली सर्वे में से कि लगभग पच्चीस टका, एक चौथाई वो बच्चे जो हैं इस एज ग्रुप के चौदह से अठारह वर्ष के, कह रहे वो रीड नहीं कर सकते हैं, पढ़ नहीं सकते हैं क्लास दो, दो यानी स्टैंडर्ड दो जो है उसके लेवल के टेक्स्ट को, लिखी हुई लिखावट को अपनी मदर टंग में। अगर गुजराती है तो लड़का गुजराती भी नहीं पढ़ पा रहा है, पंजाबी है तो पंजाबी, हिंदी है तो हिंदी। कह रहे boys are however better in arithmetic and English reading skills than girls. और फिर देखो सेमी कॉलम लगा के इसने एक बात और ऐड कर दी, अगर इन बच्चों में भी कंपैरिजन करें तो लड़के जो होते हैं वो मैथ्स और इंग्लिश में लड़कियों के मुकाबले अच्छे निकले। समझ गए? दो सेंटेंस जॉइंड है, एडजॉइंड है, कंजंक्शन जो है सेमी कॉलम के द्वारा। सेमी कॉलम दो ऐसे सेंटेंसेस को एडजॉइन करती है जिनको एंड नाम की कंजंक्शन भी कर सकती थी। रिलेटेड सब जो सेंटेंसेस होते हैं ना उनको एंड लगा लो या फिर सेमी कॉलम लगा करके ऐड कर लो। पच्चीस परसेंट की वर्ब है कैन नॉट रीड, बॉयज़ की वर्ब है आर। बेटर जो है बेटर कंपैरेटिव डिग्री है और साथ में अपने देन लेगी, बेटर देन गर्ल्स। चलिए और आगे बढ़े। कह रहे जी overall 86.8% in the 14 to 18 year age group are enrolled in an educational institution. कह रहे जी कुल मिला के देखा जाए तो लगभग 87% बच्चे जो हैं 14 से 18 साल के एज ग्रुप के वो एनरोल्ड हैं, रजिस्टर्ड हैं किसी ना किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, किसी ना किसी स्कूल में। कह रहे but there are gaps as they grow older. कह रहे लेकिन गैप्स आपको मिलेंगे जैसे जैसे वो बड़े होते हैं, ओल्डर ग्रो करते हैं। अब वो क्या है गैप, डैश लगा के वो गैप बता दिया। While 3.9% of four fourteen year olds are not in school, the figure climbs to 32.6% for 18 year olds. कह रहे जी जहां 14 साल के 3.9% बच्चे किसी स्कूल में नहीं हैं, वहीं ये फिगर बढ़ जाता है 32.6% लोगों का, बच्चों का, 18 साल वाले बच्चों के लिए।
तो अगर एवरेज देखें 14 से 18 की तो लगभग 86.8 जो है स्कूल में जाते हैं 100 में से, लेकिन 14 वाले जो हैं उनमें सिर्फ 3.9 ही है जो नहीं जाते, लेकिन 18 वालों में 32.6 हैं। तो इस तरीके से पूरा एवरेज और रेंज इसने आपको बता दी। ये परसेंटेज जो है 86% की इसकी वर्ब है एनरोल्ड, दे की वर्ब है ग्रो, गैप्स की वर्ब है आर, है ना, 39% की वर्ब है आर, फिगर की वर्ब है क्लाइम्स। फिगर का मतलब होता है आंकड़ा, स्टैटिस्टिक, नंबर, क्लाइम का मतलब होता है बढ़ना, सर्च करना, इंक्रीज होना। देयर जब भी आपको दिखे, इसके बाद में अगर वर्ब दिख जाए आपको, are, is, have been, has been, were, जो भी वर्ब दिख जाए, आप ध्यान रखें उस वर्ब का सब्जेक्ट there नहीं है बल्कि उसके बाद रखा गया है, ठीक है। There are gaps भी ठीक है और देयर इज गैप भी ठीक है, देयर इज गैप भी ठीक है या अ गैप भी ठीक है। अगर ये गैप्स लिखा तो आर लग गया, अ गैप लिखा होता तो इज लग जाता। देयर से कोई कनेक्शन नहीं है इस वर्ब का, ये समझाना चाह रहा हूँ। चलिए बढ़े आगे। परसेंटेज जब भी आपको दिखे, ये 25%, ये 86%, ये 3.9%, इसकी खुद की कोई वर्ब नहीं है, इसकी वर्ब इसने आर लगा रखी है, है ना, लगा रखी है ना। ये जो आर लगा है ना, इसका परसेंटेज से कोई कनेक्शन नहीं है, याद रखना है आपको। ये ये जो वर्ब लगेगी ये लगेगी परसेंटेज के बाद में, ऑफ जो लगा है उसके बाद में आने वाला नाउन बताएगा क्या लगा है, ठीक है। 14 ईयर ओल्ड्स है, ओल्ड्स है तो वर्ब आर है, 14 ईयर ओल्ड होता तो वर्ब इज होती। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। और ये ना केवल परसेंटेज पे अप्लाई होगा, ये 2-3 वर्ड्स पे और अप्लाई होता है। जैसे कि एक वर्ड है रेशो, पोर्शन, प्रोपोर्शन, इन सभी वर्ड्स पे भी परसेंटेज वाला ही फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है, इनकी खुद की वर्ब आपको नहीं रखनी। वर्ब देखोगे ऑफ के बाद वाले नाउन की। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है also for class 11 and higher most students opt for humanities. कह रहा है जी साथ ही 11 क्लास और हायर के लिए ज़्यादातर जो बच्चे हैं, मोस्ट जो स्टूडेंट्स हैं वो ऑप्ट फॉर करते हैं, चुनाव करते हैं, और किसका, ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स का। ऑप्ट फॉर करना यानी चूज करना। ह्यूमैनिटी का मतलब होता है नॉन साइंस और नॉन जो है कॉमर्स सारे सब्जेक्ट्स, जैसे पॉलिटिकल साइंस है, ज्योग्राफी है, कोई लैंग्वेज है, हिस्ट्री है, है ना, ये सब ह्यूमैनिटीज़ के पार्ट है। कह रहे आप सेमी कॉलम लगा के, while girls are like, less likely to be enrolled in the science stream 28% compared with boys 36.3%, only 5.6% have opted for vocational training और other related courses. कह रहे जहां लड़कियां कम संभावित हैं कि वो एनरोल्ड होंगी पैसिव वॉइस में, they are less likely to be enrolled, to be enrolled passive infinitive है, और किसमें, साइंस स्ट्रीम में, मैथमेटिक्स में या बायो में।
कितनी? 28.1%। गाँवों में सिर्फ 28% लड़कियां साइंस लेती हैं, और लड़के कितने हैं बजाय इसके? लड़के भी उतने ही हैं, लगभग 36%। कह रहे जहाँ ऐसा है वहीं 5.6% बच्चे ही जो हैं वो ऑप्ट करते हैं वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए, व्यावसायिक ट्रेनिंग के लिए, या ऐसे जुड़े हुए इनके इससे जुड़े हुए कोर्सेज के लिए। यानी हर बच्चा ऑलमोस्ट जो है गांव में पचानवे टका चौरानवे टका बच्चे ग्रेजुएशन की तरफ भागते हैं। उनको इंजीनियरिंग जो है डिप्लोमा नहीं चाहिए, उनको कोई अकाउंटेंसी के अंदर कोई डिग्री नहीं चाहिए, है ना, इस तरह का कोई काम उनको ज़्यादा जो है नहीं भाता, सब ग्रेजुएशन ही करते हैं। चलिए, आ, ये आपका हो गया पूरा सेंटेंस, लंबा था थोड़ा, ठीक है। कहाँ से शुरू हो रहा है मेरे तो दिख ही नहीं रहा है। हाँ, यहाँ से हुआ ना ये। मोस्ट स्टूडेंट्स की वो पे ऑप्ट फॉर ह्यूमैनिटीज़ मैंने आपको बता दिया, साइंस और कॉमर्स छोड़ दो, बाकी जो बच गए सब ह्यूमैनिटीज़ हैं। गर्ल्स की वो है आर 5.6 की परसेंट है, परसेंट की वो है हैव ऑप्टेड। अगेन आप परसेंटेज की कोई वर्ब नहीं है ये, ये 5.6% बच्चों की वर्ब है। ऑफ के बाद में यहाँ पे बॉयज़ गर्ल्स या चिल्ड्रन नहीं आ रहा, वो अंडरस्टूड है ना भाई। 5.6% किसकी बात हो रही है? लड़के लड़कियों की बात हो रही है। तो यहाँ पे नहीं भी लिखा तब भी इसने वर्ब को प्लूरली चलने दिया है आगे। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ पे आते हैं। अब बताएगा इसके रीजंस क्या हैं, थोड़े और आंकड़े आपको देगा। कह रहा है the proportion of children opting for private tuition nation wide went up from 25% in 18 to 30% in 2022। कह रहा है उन बच्चों का प्रोपोर्शन जो है, पोर्शन जो है या हिस्सा जो है, जो ऑप्ट फॉर करते हैं, चूज करते हैं प्राइवेट ट्यूशंस को, पूरे देश में वो बढ़ के हो गया पच्चीस टका दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार अठारह से पच्चीस टका से तीस टका दो हज़ार बाईस में। चलिए अगेन प्रोपोर्शन, परसेंटेज, पोर्शन और, अ, रेशो, इन चारों की खुद की कोई वर्ब नहीं है, इनकी वर्ब जो है ऑफ के बाद रखने वाला नाउन बताएगा, ठीक है। तो प्रोपोर्शन वर्ब भी वैसा ही है, हालांकि वर्ब यहाँ पे इंडेफिनिट टेंस में पास्ट में है तो वेंट अप रखी हुई है। कह रहे हैं जी close to 90% of the youngsters surveyed have a smartphone. कह रहे हैं लगभग 90% यंगस्टर्स जो हैं जिनको सर्वे किया गया उनके पास एक स्मार्टफोन था, and know how to use it, और वो जानते भी थे कि इसको यूज़ कैसे करना है। Though many are unaware of online safety settings, हालांकि उनमें से ज़्यादातर अनअवेयर थे, अनजान थे ऑनलाइन सेफ्टी सेटिंग्स को लेकर के, ठीक है। यंगस्टर्स की वर्ब है हैव। यंगस्टर आप समझते हैं जवान लड़के लिए, लड़की के लिए यूज़ किया जाता है, यूथ के लिए। यंगस्टर्स की दूसरी वर्ब है नो, मैनी की वर्ब है आर। अनअवेयर होना, किसी, किसी चीज़ के बारे में अवेयर ना होना, क्लूलेस या इग्नोरेंट होना, ignorant of, unaware of, clueless about, unconscious of, ऐसे ही सारे फ्रेजेस चलते हैं। अब एक ग्रामर कॉन्सेप्ट करवाएंगे आपको, बड़ा सिंपल सा है, बस दिमाग में आपको एक बार बिठाना है। जब भी किसी को कोई बताते हो ना कि मुझे ये पता है, I know how to do it, तो हमेशा हाउ वर्ड जो मैं बोला है उसको लिखना भी होता है। She doesn't know to lie, उसको झूठ बोलना नहीं आता, she doesn't know to lie, तो नो टू लाई नहीं, जब भी नो वर्ब का इस्तेमाल करोगे और कोई स्किल बताओगे, नो वर्ब का इस्तेमाल करोगे और कोई स्किल बताओगे, तो आप लिखोगे she doesn't know how to, how to lie, ठीक है।
I know how to drive, he doesn't know how to speak, है ना। इस तरीके से आप जो है नो वर्ब का इस्तेमाल करें। The company has finally figured out to run its business profitably. Company ने फाइनली फिगर आउट कर लिया है, जान लिया है कि अपना बिजनेस कैसे प्रॉफिटेबली रन करे। तो company has finally figure out, figured out how to run, how to run its business profitably. तो नो वर्ब की पूंछ मत पकड़ लेना, सर नो वर्ब तो आई ही नहीं तो हाउ कैसे लगा दिया यहाँ, यहाँ तो नो वर्ब नहीं है। मीनिंग निकालना है। जब भी कोई स्किल या कला आपको आती हो और आप उसको बता रहे हो कि मुझे पता है, मैंने पता लगा लिया है, मुझे पता चल गया है, नो वर्ब लगे, फिगर आउट वर्ब लगे, तो आपको हाउ का इस्तेमाल कर लेना है। इस वर्ब के ऊपर लकीर का फ़कीर नहीं बनना है। नो आएगा सर तभी हाउ लगाऊंगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। Do you know to drive, क्या आपको ड्राइव करना आता है? क्या करेंगे भाई, इसको होमवर्क टास्क दे रहा हूँ आपको मैं। Do you know to drive, क्या आपको ड्राइव करना आता है? तो कैसे करेंगे इसको सही सही करके डालो कमेंट्स में। प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट, मैं आपको सिखा सकता हूँ, लेकिन अल्टीमेटली जो आपको हर रोज़ की प्रैक्टिस है ना, खुद से करनी है, जितनी मैं करवाता हूँ वो आपको करनी ही चाहिए। सब लोग कमेंट्स में कोशिश करना लिखने की, गलत होगा तो बता देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। ये कॉन्सेप्ट आपसे आज, आज के क्विज में भी पूछा गया है। कह रहा है the trends specially the lag in reading and solving simple arithmetic give an inkling of what ails education system. कह रहे फिर जो ट्रेंड्स हैं, जो पैटर्न्स हैं, खास करके जो लैग है, पिछड़ापन है रीड करने में और सिंपल जोड़ घटाव करने में, सिंपल अरिथमेटिक में, वो ट्रेंड्स हमें देते हैं एक हल्का सा आइडिया या इंकलिंग या हिंट। और किस चीज़ की ऑफ लगा के बता रहा है क्या एल करता है, what ails the education system. Ail का मतलब होता है परेशान करना, किसी को ट्रबल करना। तो कौन सी चीज़ हमारे एजुकेशन सिस्टम को परेशान करती है, उसका हल्का सा हमें इंकलिंग मिलता है। And the corrective measures required, और वो करेक्टिव मेजर्स का भी इंकलिंग मिलता है जो रिक्वायर्ड है। करेक्टिव मेजर्स आप समझते हैं ना, सही जो है दिशा में कदम। ट्रेंड्स की वर्ब है गिव, लैग का मतलब है नाउन फॉर्म में पिछड़ापन, ये वर्ड आप कर चुके हैं। इंकलिंग का मतलब होता है किसी चीज़ की हिंट, व्हाट की वर्ब है एल्स, एल यानी किसी चीज़ को परेशान करना, ठीक है। चलिए कह रहा है द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी और NEP 2020 says the top priority is to achieve universal functional foundational literacy and numeracy in primary schools by 2025। कह रहे जो एनईपी है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, वो ये कहती है कि हमारी सबसे पहली प्राथमिकता ये है कि हम अचीव करें यूनिवर्सल फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमरेसी को। अब ये क्या है? यूनिवर्सल मतलब हर तरफ हो, सार्वभौमिक हो, फाउंडेशनल यानी बुनियादी, लिटरेसी यानी एजुकेशन शिक्षा, न्यूमरेसी यानी जोड़ घटाव करने की एबिलिटी। तो यही एनईपी का उद्देश्य है, इसका प्रायोरिटी है कि सब बच्चों में बेसिक लिटरेसी और न्यूमरेसी हो प्राइमरी स्कूल तक 2025 में तक। प्राइमरी का मतलब है 8वीं क्लास तक।
कह रहा the report says all states have made a major push in foundational literacy and numeracy under the Nipun Bharat mission. कह रहा रिपोर्ट ये भी कहती है, ये ऊपर वाली हमारी रिपोर्ट, कि सभी स्टेट्स ने एक मेजर पुश तो दिया है, बहुत बड़ा धक्का या दबाव तो दिया है फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमरेसी के फील्ड में निपुण भारत मिशन के अंतर्गत। कह रहा है but the number show that in a diverse and vast country such as India there is a lot of catching up to do. कह रहा है लेकिन नंबर्स हमें ये बताते हैं, आंकड़े ये बताते हैं कि एक विविध भांति भांति की डाइवर्स और वास्ट कंट्री में जैसे कि भारत है, बहुत सारी कैचिंग अप बाकी है किया जाना। Catching up to do is there is a lot of catching up to do. Catch up करना आपको याद होगा, पीछे रह जाने के बाद जब आप बराबर आते हो किसी के, है ना, उसके साथ कैच अप विद करते हो, और कैच अप का मतलब होता है बराबरी करना, कैच अप विद मतलब किसी के साथ बराबरी करना। तो कह रहा है जी नंबर ये बताते हैं कि काफ़ी कुछ करने की ज़रूरत है, पीछे रह गए हैं, बराबरी बराबर आने की हमें ज़रूरत है। सब्जेक्ट वर्ब तो मेरे ख्याल निकाल ही लोगे, निपुण भारत मिशन के बारे में पढ़ लेना, लगे हाथ पढ़ लिया करो, कुछ भी नया दिखे विकीपीडिया पे खोल करके 10 मिनट 5 मिनट उसको दो, धीरे धीरे करके यही चीज़ें आपका नॉलेज बेस तैयार करती हैं, है ना। एक दिन में कुछ नहीं आएगा, नया सीखना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा करके। कह रहा है while rising enrolment is a good thing, what awaits the students after they finish the compulsory school cycle class 8 is not all that rosy. कह रहा है जहाँ बढ़ती हुई एनरोलमेंट एक अच्छी चीज़ है, लेकिन जो चीज़ अवेट करती है, जो चीज़ इंतज़ार में बैठी है स्टूडेंट्स के, और कब, जब वो फिनिश कर लेंगे कंपलसरी स्कूल साइकिल को क्लास 8 को, कह रहे हैं वो चीज़ उतनी ज़्यादा रोजी भी नहीं है, उतनी ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिकली प्लेजेंट भी नहीं है। और क्यों? Sometimes because they are simply not able to cope with the ambitious curriculum set for the higher secondary level. कह रहे क्योंकि कभी कभी समटाइम्स because वो सिंपली जो है एबल ही नहीं होते हैं कि वो कॉप विद करें, सामना करें, निपटें उस महत्वाकांक्षी करिकुलम से, सिलेबस से जो कि सेट किया गया है हायर सेकेंडरी लेवल के लिए, 10वीं या 10वीं के बाद के लिए। ठीक है, तो जब 8वीं के अंदर ये बुरी हालत है तो फिर 8वीं के बाद कोई रोजी उनका फ्यूचर नहीं है उन बच्चों का। नाइन्थ टेंथ में जाकर के वो किताब भी ठीक से नहीं पढ़ पाएंगे, वो करिकुलम जो है इलेवन ट्वेल्थ का, साइंस का, कॉमर्स का, आर्ट्स का, वो उनसे झेला भी नहीं जाएगा। एनरोलमेंट जुड़ा हुआ है इससे, व्हाट की वर्ब है वेट्स, दे की वर्ब है फिनिश। ठीक है, आ, ये what await जो है इस पूरे क्लोज की वर्ब है इज। What से, हाउ से, वेयर से शुरू होने वाले, व्हेन से शुरू होने वाले फ्रेज जो है क्लोजेज अपनी खुद की वर्ब रखते हैं। अवेट जो है अपने बाद में फोर नहीं लेता है। ये सारी वर्ब्स की लिस्ट मैंने डाल दी है, you can go through the list. Await के बाद में फोर नहीं आएगा लेकिन वेट के बाद में आएगा। सीक के बाद में फोर नहीं आएगा लेकिन लुक के बाद में फोर आएगा। ओपोज के बाद में टू नहीं आएगा लेकिन ऑब्जेक्ट के बाद में टू आएगा। तो इस लिस्ट को आप जो है बार बार देखो, जितना आप देख सको याद रखो। बढ़े आगे।
कह रहे जी आ, हम्म करिकुलम का मतलब होता है syllabus. The right to education act 2009 may have ensured universal access to education, but there is many a gap to fill before it touches every child in the true spirit of the law. कह रहे जो आर टी ई एक्ट है, शिक्षा के अधिकार का एक्ट है 2009 का, इसने ज़रूरी इंश्योर कर दिया हो यूनिवर्सल एक्सेस टू एजुकेशन को, हर बच्चे का एजुकेशन की पहुंच को, हर बच्चे की शिक्षा तक की पहुंच को। कह रहे लेकिन फिर भी मैनी अ गैप है, बहुत सारे गैप्स बाकी हैं फिल किए जाने, भरे जाने, इससे पहले कि ये लॉ जो है टच करे हर चाइल्ड को अपनी ट्रू स्पिरिट में, सही भावना में जो इस लॉ की बनी है। तो यूनिवर्सल एक्सेस तो ठीक है, स्कूल जाना तो ठीक है, लेकिन स्कूल जाके बच्चे को कुछ सीखना भी है। तो यही इस एजुकेशन की ट्रू स्पिरिट है, इस लॉ की ट्रू स्पिरिट है आर टी ई एक्ट की। एक्ट की वर्ब है मे हैव इंश्योर्ड, गैप की वर्ब है इस, इट की वर्ब है टचेस। मैनी ए का कॉन्सेप्ट आज फिर से रिवाइज करवाएंगे आपको, बहुत दिनों बाद आया है। मैनी और मैनी ए में क्या फ़र्क है? अब आप बोलोगे सर मैनी के आगे ए या एन लगा दिया तो मैनी ए बन गया, वास्तव में यही फ़र्क है इन दोनों में। मैनी अपने बाद में प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब लेता है, लेकिन मैनी अ या एन, अ या एन सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब लेता है। मैनी एन का मतलब होता है या अ का मतलब होता है बहुत सारे लोग, लेकिन एक एक करके, एक एक करके। On the airport the actress was greeted by many fans. Airport पे एक्ट्रेस को ग्रीट किया गया बहुत सारे फैंस के द्वारा। On the airport the actress was greeted by many fans. Airport पे एक्ट्रेस को ग्रीट किया गया बहुत सारे फैंस के द्वारा। फ़र्क क्या है दोनों में? यहाँ पे बहुत सारे फैंस ने झुंड बना के उसको जो है ग्रीट किया, यहाँ पे उसको एक एक फ़ैन मिला, एक वहाँ मिला, एक सिक्योरिटी पास पे मिला, एक बोर्डिंग गेट पे मिला, एक अंदर घुसते ही मिल गया, एक बैगेज काउंटर पे मिल गया। समझ पाए? मैनी तो मिले लेकिन एक एक करके, चाहे एक एक करके ना भी मिला हो, लेकिन उसने जो है ग्रीटिंग जो है एक एक करके अलग सब सबसे उसने इंडिविजुअली अपनी ग्रीटिंग्स ली हैं। तो मैनी अ में यही फ़र्क होता है मनी से, इसलिए मनी अपने बाद में सिंगुलर वर्ब और सिंगुलर नाउन लेगा, यहाँ पे लिखेंगे फैन। ठीक है, तो फैंस नहीं करना, मैनी अ के बाद में फैन आएगा। Many an opportunity come knocking at your door when the time is right. बहुत सारी अपॉर्चुनिटियाँ आपके दरवाजे पे नॉक करती आती हैं जब टाइम जो है राइट होता है। ठीक है, आ, अब मुझे बताओ यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ लिखूँ या अपॉर्चुनिटी लिखूँ? मैनी एन पड़ गया अपॉर्चुनिटी के हिसाब से, नाउन आएगा सिंगुलर, ठीक है सिंगुलर, और वर्ब भी आएगी singular. Many an opportunity comes knocking at your door. चलिए लास्ट सेंटेंस आपको खुद से करना है, सब बच्चों का छोटा सा होमवर्क है ये। Many an idea spark in the curious of minds of students during the lively discussion. बहुत सारे आइडिया स्पार्क करते हैं क्यूरियस दिमाग में, माइंड में बच्चों के लाइवली डिस्कशंस के दौरान। सही कर दोगे तो दिमाग में बैठ जाएगा ये कॉन्सेप्ट, गलती नहीं करोगे एग्जाम में। कमेंट्स में डालना जो बच्चे इसको कर रहे हैं। चलिए अपने क्विज की तरफ बढ़ेंगे। आर्टिकल बहुत ईजी था इसलिए बाकी कॉन्सेप्ट्स को हमने थोड़ा सा हैवी रखा।
फर्स्ट क्वेश्चन है, प्राइमरी चैलेंज क्या है बच्चों के सामने गाँवों के अंदर, इस पैसेज के कॉन्टेक्स्ट में। चार चैलेंज मैंने आपके सामने डाल दिए हैं। बच्चों को यूनिवर्सल एजुकेशन नहीं मिल रही, इनको ऑनलाइन सिक्योरिटी के बारे में नहीं पता स्मार्टफोन पे, फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमरेसी में बच्चे लैग कर रहे हैं, या फिर इनमें से बहुत कम बच्चे वोकेशनल एजुकेशन की तरफ जा रहे हैं। चारों में से आपको प्राइमरी इश्यू बताना है इस पैसेज के कॉन्टेक्स्ट में। आंखें खोल के आर्टिकल पढ़ा होगा तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। फर्स्ट कमेंट में नीचे मैंने आंसर भी डाल दिया है इसी वीडियो के नीचे। तीसरा, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसमें तो आपसे सिंपल वोकैब पूछी गई है, इंकलिंग का मीनिंग पूछा है, स्टैटिस्टिकली प्लेजेंट चीज़ का वन वर्ड पूछा है, और एक आदमी जो किसी चीज़ में पिछड़ा पिछड़ा हो उसको वोकेशनल बोलते हैं, लैगर्ड बोलते हैं। ठीक है, तो ये आप कर लोगे, बहुत ईजी है। लास्ट वाले में चार एरर्स मिलेंगी और एरर्स मिलेंगी जिन एरियाज़ को मैंने डार्क किया है उनके आसपास। ठीक है, तो कर लो इसको। आउट ऑफ एट कितने मार्क्स मिले, फर्स्ट कमेंट से मेरे आंसर्स को चेक करके बताना। ठीक है, जो बच्चे क्लास के लास्ट तक रहते हैं, पूरा देखते हैं क्लास को, तो पीडी लिख दिया करो, उससे पता लगता है अपने को किस तरह के आर्टिकल्स को किस तरह का रिस्पांस मिलता है। जितना ज़्यादा पीडी लिखा हुआ मिलता है जिन आर्टिकल्स पे, उसी थीम के आर्टिकल्स को हम कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा ला सकें। कभी इकॉनमिक है, कभी एजुकेशनल है। ठीक है, तो पीडी और अपने मार्क्स लिख के बताएं। कल मुलाकात लेंगे, अंटिल then.